आज चास परखंड कांग्रेस कमीटी भागवन के कार्याले में हमारे कांग्रेस के वरिष्ट नेता श्री असोक मिस्रा जी हमारे जो परभारी है उनके उपस्तिती में और तमाम कांग्रेस के वरिष्ट नेताओं के उपस्तिती में आज बुकारो जिला कांग्रेस कमीटी के निर्देशा अनुसार सभी परखंडों में ये कार्ज करम प्रेसवारता अहूत की गई है आउसी परिपेख्ष में आज हमारे चास परखंड भागवन में ये प्रेसवारता हो रही है मुख उद्देश यही है कि हमारे पुरो राष्टिय अध्यक्ष आदर्णिय स्री राहुल गांधी जी को आनन फानन में एक छोटे से मामले में भुजरात के एक छोटे से नियाले में मेजिस्टेट के दौरा एक निरने सुनाया गया जो मानहानी का भारत के इतियास में पहली बार मानहानी के मुद्दे पर किसी राष्टियस्तर के नेता को आनन फानन में सजा देकर और उसको लोकसभा सचीवालाई में आनन फानन में उसको स्विकिर्थी देकर बरखास्तगी का और इतना ही नहीं हद तो ये हो गई कि 22 अप्रेल तक इनको राउल गांधी जी को आवास खाली करने का नोटिस भी जारी कर दिया गया अगर की रहती तो भारतिय जनता पार्टी कास्ती तो आज भारत में नहीं रहता इसलिए मैं अधरनिय प्रधान मंत्री जीसे निवेदन करना चाहूंगा हम लोग सिविलाइज पार्टी है कॉंगरेज पार्टी एक अनुसासित पार्टी है हम लोग मांग करते हैं अधरनिय प्रधान मंत्री जीसे कि आप परतिसोत की राजनेति करना बंद करिये राहूल गाधी ने यही गलती किया था न यही सवाल पार्लियमेंट में पूछा कि आपका रिस्ता अडानी से क्या है जेपीजी का गठन क्यों नहीं किया जा रहा है इन सारे मुद्दों को भटकाने के लिए 2019 का एक छोटा सा मुद्दा जो करनाटक में उन्होंने एक भासन दिया था उस मुद्दे को लेकर मेजिस्टेट के नियाले में उस आदेश को पारित करकर दोसी ठारा कर और जो है रावल गांधी की सदस्ता को समात करना भारत में कहीं न कहीं लोकतंतर की हत्या करने का परियास किया जा रहा है और हमारे कॉंग्रेस के तमाम नेता कार्च करता अब हम लोग सडक से सदन तक इस आवाज को इस रूप में उठाएंगे कि 2024 कॉंग्रेस पार्टी इस तानासा सरकार ये समझे कि सब के साथ पक्षपात करने वारे सरकार इसको उखार ठेक कर ही हम लोग दब लेंगे